Hey guys, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे। सो गाइस आज मैं जा रही हूँ। सो गाइस सबसे पहले मैं अपना मास्क लगा लेती हूँ क्योंकि मैं पब्लिक प्लेस में हूँ, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मास्क लगाना क्योंकि पुलिस रोक लेती है और चालान काट लेती है, तो इस वजह से मुझे मास्क लगाना पड़ रहा है। तो अभी हम जा रहे हैं गुड़गांव के sadar bazar, और sadar bazar में जा रही हूँ कुछ चीज़ें लेने, और क्या चीज़ें लेनी है वो आपको आगे वीडियो में पता लग जाएगा, और किसके लिए मैं वो चीज़ें लेने जा रही हूँ वो भी आपको आगे वीडियो में पता लग जाएगा। तो मुझे लगा कि अपनी एक ब्लॉग वीडियो बना देनी चाहिए थोड़ा बहुत। आज मैं आप लोग को कुछ खास नहीं दिखाऊंगी, बट यही दिखाऊंगी कि जो sadar bazar है गुड़गांव का किस तरीके का है और कैसे कैसे वहाँ पे मतलब कोई भी चीज़ें वहाँ पे किस किस रेंज की मिलती हैं। आप लोगों को भी थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा कि हाँ, मैंने एक वीडियो पहले भी डाली थी जो बेबी के क्लोथ की डाली थी मैंने, तो आज भी मैं कुछ बेबी के क्लोथ ही लेने वाली हूँ। तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि बेबी के जो कपड़े हैं कितने कितने प्राइस में हमें लोकल मार्केट में मिलते हैं, और अगर ऑनलाइन परचेज करते हैं तो कितना हमें कॉस्टली पड़ता है। तो इस वजह से आज मैं sadar bazar जा रही हूँ गुड़गांव के। तो मुझे लगा अपनी एक वीडियो बना ही देनी चाहिए, आप लोग को थोड़ा बहुत sadar bazar भी दिखा दूंगी और साथ ही साथ आप लोगों को ये भी बता दूंगी कि मैं वहाँ क्या लेने जा रही हूँ, क्या शॉपिंग करने जा रही हूँ। तो आगे मैं आप लोगों को बता दूंगी इस वीडियो में कि मैं sadar bazar शॉपिंग के लिए क्यों जा रही हूँ और किसके लिए मुझे चीज़ें लेनी है। ज़्यादा कुछ नहीं लेना है, बस थोड़ा बहुत चीज़ें लेनी है जो कि मैं आपको अपने इस वीडियो के एंड में दिखा दूंगी। तो चलो अभी ज़्यादा इंट्रो नहीं खींचती हूँ और आप लोगों को सीधा दिखवाती हूँ गुड़गांव का sadar bazar. सो गाइज यहाँ सुबह से ही धुंध थी और अभी जाके 1 बज चुकी हैं दोपहर की, और एक बजे यहाँ पे धूप आई है। तो आप लोग लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितनी ज्यादा ठंड थी। पहले तो मुझे आज ही जाना था, यानी कि सैटरडे आज 16 तारीख है, 16 जनवरी है, तो मुझे आज ही जाना था। बट मेरे को पहले लगा कि शायद से मैं नहीं जा पाऊंगी क्योंकि ठंड इतनी है, बट अभी अभी मौसम सही हो चुका है, धूप आ चुकी है, तो इस वजह से मैं वहाँ पे जा रही हूँ। सो गाइस अभी यहाँ पे रेड लाइट है तो हमारी गाड़ी रुक गई है और हम दोनों ही जा रहे हैं, हस्बैंड वाइफ। सो वैसे भी आपको पता है विंटर में अगर थोड़ा बहुत ठंड हो, थोड़ा बहुत धूप हो तो अच्छा मज़ा आता है शॉपिंग करने का, है ना? आप लोगों को भी होता ही होगा। तो गाइस अभी हम उतर चुके हैं अपनी गाड़ी से, और यहाँ पे थोड़ा गाड़ी पार्किंग मतलब पार्क करना थोड़ा यहाँ पे दिक्कत होती है।
सो हमने थोड़ी सी दूर पे अपनी गाड़ी पार्क की है और अभी हमें थोड़ा सा चलना है पैदल, क्योंकि यहाँ पे गाड़ी पार्किंग करना बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, तो इस वजह से थोड़ा सा यहाँ से दूर चलना पड़ेगा। तो चलो चलते हैं। सो गाइस अभी हम जहाँ से आ रहे हैं ये है जैकमपुरा sadar bazar, मतलब जैकमपुरा की साइड से आते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे टोटली आप लोगों को फर्नीचर वाली शॉप दिख रही होगी। ये देखिए सारे यहाँ पे फर्नीचर वगैरह की शॉप ही आपको दिखेगी। यहाँ से आगे जाके आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी। तो चलो आगे चलते हैं। सो अभी हम आ चुके हैं मेन sadar bazar में। यहाँ छोटी छोटी गलियाँ हैं, यहाँ पे आपको हर चीज़ की शॉप मिल जाएगी।
ये रेड भी दिखा दो क्या? रेड वाला या फिर एक ही
नहीं, एक ही दिखाना पहले, मैं आपको सीधे चेक करूँ, मैं देखूँ सही थोड़ा कुछ कैसा आ रहा नहीं आएगा तो
ना है ना, तब भी यहाँ लेना। आ जाओ बेटे, ये वो नहीं कि बिल्कुल आपके ढीला लटके सर, लेंथ लगा के देख लो, साइज बिल्कुल आपका ही है।
कितना लेंथ होगा भैया?
देखो जी जो नहीं आता वो।
तो गाइस हमने कुछ तो शॉपिंग कर ली है, ये देखिए। और यहाँ पूछो, यहाँ पूछो जूते।
तो गाइस हम आ चुके हैं sadar bazar से, हमने शॉपिंग कर ली है और शॉपिंग आप लोग देख सकते हैं पीछे कुछ इस तरीके से रखी हुई है।
मास्क लगा ले।
और बस कुछ नहीं, आप लोग मेरा हुलिया देख के लगा सकते हैं, मेरे को हेडेक होना शुरू हो गया है, तो इस वजह से मैं वीडियो वहाँ पे मैंने ज़्यादा कंटिन्यू नहीं किया क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पे धूल मिट्टी थी और मुझे एकदम से सिर दर्द भी होना शुरू हो गया था, तो मैंने वहाँ पे ज़्यादा शूट नहीं किया। तो चलो मैं घर जाके, घर पहुँचने वाले हैं हम, तो मैं घर जाके ही आप लोगों को बताती हूँ कि क्या क्या हमने वहाँ पे शॉपिंग की है और क्या क्या चीज़ें मैं लाई हूँ। तो घर जाके मैं आप लोग को दिखाती हूँ। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे। सो आज है संडे और कल मैंने अपनी वीडियो को कंटिन्यू किया था, जिसे कल मैंने ब्लॉग बनाया था जिसे मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई। सो आज संडे है और अभी मैं हूँ किचन में और आज मैं बना रही हूँ मैक्रोनी, जो कि हर किसी के घर में बनता है। तो अभी मैं पहले मैक्रोनी बनाती हूँ, तो आपको मिलती हूँ। मैक्रोनी की सारी तैयारी हो चुकी है। ये देखिए मैक्रोनी मैंने उबाल लिया है और यहाँ पे मैं इसका मसाला होता है जो भी मतलब इंग्रेडिएंट्स डालना है वो मैं यहाँ पे इसमें डाल रही हूँ। तो चलो देखो आप लोग, मैंने ना वैसे मैक्रोनी में लोग बहुत कम मटर डालते हैं, मैंने मटर डाला है क्योंकि आजकल मटर चल रहे हैं तो इसलिए मटर डाला है। सो गाइस जस्ट अभी मैं अपना मतलब सुबह का जो नाश्ता है जो कि आपने देख लिया, मैंने आज बनाया था मैक्रोनी। मैक्रोनी बना के फ्री हुई हूँ और आज मैंने अपनी एक कैप पहनी थी। ये कैप मैं पिछले साल अपने घर से लाई हूँ, मतलब उत्तराखंड से लाई हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्राइस पे ये मिल गया था। अगर मैं यहाँ पे इस कैप को लेती हूँ तो आप लगा लो गुड़गांव में इसका जो प्राइस है 300 या 400 के आसपास है। 300, चलो 400 तो नहीं, बट 300 के आसपास है। बट ये मुझे वहाँ पे मतलब जहाँ मेरा घर है वहाँ पे मुझे 150 के आसपास का मिला और बहुत ही अच्छा है। मतलब गर्म भी बिल्कुल एकदम से ऐसा लगता ही नहीं है कि बहुत ज़्यादा गर्म लगता है, मतलब ये मान के चलो। सो चलो मैंने कल वीडियो तो बनाई थी बट कंटिन्यू नहीं कर पाई और कंटिन्यू नहीं करने का रीज़न आपको पता है, मेरे को हेडेक हो गया था बहुत ज़्यादा तो मैं कर ही नहीं पाई। मुझे आपको चीज़ें दिखाई थी मैं क्या शॉपिंग करके आई हूँ, तो मैं कुछ ही चीज़ें आपको दिखाऊंगी, सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करूँगी। वो इसलिए क्योंकि मैं जितनी भी चीज़ें लाई हूँ मैं अपने मतलब घर पे फैमिली वालों को देने के लिए लाई हूँ, जो कि मैं अभी नहीं बताऊंगी। अगर मैं अभी बताऊंगी तो वो सब कुछ वीडियो में उन लोगों को दिख जाएगा, तो इसलिए वो सरप्राइज है। हाँ, मैं कुछ चीजें लाई हूँ, कुछ बच्चे के कपड़े लाई हूँ जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छे प्राइस में मिल गए थे, और कुछ जेंट्स के कपड़े लाई हूँ जो भी मुझे काफी अच्छे प्राइस में मिल गए थे। सो चलो वो तो मैं आपको बाद में जब मैं मतलब उन लोगों को दूंगी वो आपको तभी दिख जाएगा, बट कुछ वो लिए थे तो कुछ मैंने अपने लिए शॉपिंग की थी, मुझे लगा आप लोग के साथ वो तो शेयर कर देना चाहिए। तो सबसे पहला जो मैंने अपने आप को जो चीज ली थी, पहले तो मैं ट्राई किया था तो ये उल्टा हो गया, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये है कुछ इस कलर का, ये देखो ग्रे कलर बोल सकते हैं आप लोग, या थोड़ा पिस्ता पिस्ता कलर का, बट ये है गरम सूट, गरम सूट नहीं सॉरी गरम कुर्ती। ये इसको आप लोग चाहें लेगी के ऊपर पहन सकते हो, जैगिन के ऊपर पहन सकते हो, जींस के ऊपर पहन सकते हो। और मैंने लिया हुआ है XXL। वैसे तो गाइस मुझे XL आ जाता है, बट मैंने XXL लिया हुआ है क्योंकि थोड़ा सा लूज कपड़े ठंडियों में पहनने चाहिए, एकदम बिल्कुल टाइट नहीं पहनना चाहिए। तो ये मैंने XXL में लिया हुआ है। एक ये लिया है मैंने अपने लिए, इसमें आप लोग को यहाँ पे एक पॉकेट बोलते हैं वो भी दिख जाएगा। और इसका MRP अगर आप लोग देखेंगे गाइस, ये देखिए MRP देखिए आप लोग 649, मतलब 650 लगा लो आप इसका प्राइस है देखिए, बट मुझे ये पड़ा 350 में और काफी ज्यादा अच्छा भी है। वहीं मैंने दूसरी चीज अपने लिए ली है, एक और टॉप जो कि हमारे हस्बैंड जी की पसंद की है। ये भी मैंने उल्टी करी हुई है <laughs> मतलब क्या बोले इसका, और कुछ इस तरीके का है पूरा लंबा, ये देखिए लॉन्ग टॉप है। इसको आप जीन्स के ऊपर डाल सकते हैं, जैगिन के ऊपर डाल सकते हैं, या फिर लेगी के ऊपर डाल सकते हैं। और ये भी बहुत ज्यादा मतलब कंफर्टेबल है, देखो बिल्कुल सॉफ्ट सा मटेरियल है इसका, और ऊपर से पहनने में भी काफी ज्यादा गर्म होता है। दूसरी चीज लाई हूँ। तीसरी चीज मैं आपको दिखाती हूँ अपने लिए। अपने लिए मैं ज्यादा शॉपिंग नहीं की थी, तो कुछ कुछ चीजें मुझे जो चाहिए थी तो मैंने ले ली हैं। तो तीसरा मैंने अपने लिए लिया ये बूट, देखिए कुछ इस कलर में मैंने ये बूट लिया हुआ है और ये भी मुझे काफी अच्छी प्राइस में मिल गया था, 5000, 550 या 600 के अराउंड मुझे ये मिला, और बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल हैं। तो अभी मुझे कंपनी का नाम तो इसका याद नहीं है, बट हाँ कंपनी का नाम बट मुझे इसका याद नहीं है क्योंकि जब मैं इसको ले रही थी तो वो बॉक्स देते हैं, मेरे पास बहुत सामान हो गया था तो मैंने कहा बॉक्स नहीं चाहिए, ऐसे आप एक थैले में डाल के दे दो। तो कंपनी का नाम इस पर लिखा भी नहीं हुआ है, बट अच्छा है क्योंकि इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। और क्योंकि ब्लॉग मेरा लंबा हो रहा है तो इसलिए मैं नहीं चाहती हूँ ब्लॉग लंबा हो। तो बस कुछ इतनी सी चीजें ली थी मैंने, ज्यादा चीजें नहीं ली थी, थोड़ी थोड़ी शॉपिंग की थी, ज्यादा अपने लिए 2-3 ही शॉपिंग की, ज्यादा शॉपिंग नहीं की। सो बस इतनी सी ही मेरी आज की ये वीडियो है गाइस। I hope आप लोगों को थोड़ा सा भी I hope आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी। मैंने ये शॉपिंग की है अपने घर वालों के लिए, क्योंकि मैं जा रही हूँ घर और आपको पता है घर वालों के लिए शॉपिंग करना तो बनता ही है। तो मैंने कुछ शॉपिंग अपने घर वालों के लिए की थी। उसी शॉपिंग के लिए मैं गई थी मार्केट यानी कि sadar bazar. सो I hope आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी तो आप लोगों ने क्या करना है, लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, see you soon.